तो आज हम बात करेंगे एक जीएस के अंतर्गत सब्जेक्ट की, जो है हमारा MP। MP जो है, पहली बात तो कोई सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है, ये एक हमारे घर जैसा है, एक परिवार जैसा है, और उसको पढ़ना भी वैसे ही है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि डायरेक्ट हम MP पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, और कई बार आप देखना कई क्लासेस आपको मिलेगी, चाहे आप ऑनलाइन देख सकते हो, ऑफलाइन देख सकते हो, मध्य प्रदेश लिखा पढ़ना स्टार्ट। लेकिन जो तरीका होता है पढ़ने का, जैसे मैंने लिखा मध्य प्रदेश, तो सबसे पहला क्वेश्चन ये उठता है कि भाई मध्य प्रदेश जो है आपका क्या है, पहला क्वेश्चन ये बनता है। क्योंकि जब तक ये क्लियर नहीं होगा मध्य प्रदेश क्या है, इसको पढ़ना मूर्खता वाला काम है। अगर मैं पढ़ा दूं तो मैं भी मूर्ख हूँ फिर, क्योंकि अगर इसका अध्ययन करना है भाई, आपको पढ़ना है, क्योंकि ये जीएस के अंतर्गत आता है, जनरल स्टडी, सामान्य अध्ययन के अंतर्गत आता है, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि भाई ये है क्या। पहला क्वेश्चन दिमाग में यही बनेगा कि मध्य प्रदेश क्या है। कई स्टूडेंट के ये भी बहुत क्वेश्चन मिलेंगे आपको एग्जाम के बाद भी, कई पेपर दे के आते हैं, बोलते हैं कि MP पढ़ लिया है, पूरा कंप्लीट भी है, लेकिन उसके बाद भी क्वेश्चन बोलते हैं कि आया नहीं, या आता भी है तो बोलते हैं कि दो या तीन क्वेश्चन आए हैं बस, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आया। लेकिन जब देखते हैं उस पर एनालिसिस करके तो क्वेश्चन मिलेगा कम से कम दस क्वेश्चन, कम से कम इतना तो मिलेगा ही MP का। कारण क्या है, मध्य प्रदेश पढ़ लिया है, और कई पढ़ाने वाले भी हैं कि डायरेक्ट लिखेंगे मध्य प्रदेश का गठन, या शुरुआत कर देंगे मध्य प्रदेश के पुनर्गठन से एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, पढ़ाना स्टार्ट, और पूरा सब्जेक्ट हो भी जाएगा, लेकिन समझ नहीं आएगा कि मध्य प्रदेश खत्म हो गया। कई बार ऐसा होता है। कारण क्या है कि बस सबसे पहला क्वेश्चन ही वो सॉल्व नहीं कर पाते कि भाई मध्य प्रदेश है क्या। अगर क्वेश्चन पूछा भी जाए तो बस ये बोल दिया जाए कि भाई मध्य प्रदेश एक राज्य है, ठीक है, राज्य है। लेकिन ये जो राज्य हैं यही आगे चल के बनाएंगे भाई आपका भारत। क्योंकि भारत क्या है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, अगर आप नक्शा भी देखोगे भारत का, ये हमारे पास नक्शा है भारत का, ये भारत। अगर आपसे बोला जाए कि भारत भाई कहाँ है, आपसे बोला जाए हाथ रखो, आप कहीं भी हाथ रखो, आप यहाँ हाथ रखोगे भारत नहीं भाई, बिल्कुल नहीं है। आप यहाँ हाथ रखोगे, कहीं भी आप हाथ रख दो, भारत नहीं है। जैसे एग्जाम्पल मैंने यहाँ रखा, भाई ये आपका मध्य प्रदेश है, भारत कहाँ है फिर? अगर मैंने यहाँ हाथ रखा, तमिलनाडु है, भारत कहाँ है? अगर यहाँ हाथ रखोगे, जम्मू कश्मीर है, भारत कहाँ है? तो भारत जो है भाई राज्यों का संघ है। जैसे अभी अपन ने बोला कि भाई मध्य प्रदेश एक राज्य है, वैसे ही हमारा जो भारत है ये राज्यों का संघ है। मतलब जो राज्य हैं ये आपस में मिलके बनाते हैं भारत। ये जो पूरा है आपका, इसको आप बोलोगे भारत। हमारा आर्टिकल एक यही बोलता है कि भारत जो है क्या है भाई, राज्यों का संघ है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश जो है हमारा वो भी एक राज्य है, और यही आगे चल के भारत बनाएंगे।
तो ये जो मध्य प्रदेश आज हमारे सामने है, आप देखते हैं, आपने मानचित्र देखा होगा, नक्शा देखा होगा कि भाई जो मध्य प्रदेश है हमारे सामने, क्या ये शुरू से ऐसा ही है? यानी आज जो आपको वर्तमान दिखता है सेम वैसा ही है? बिल्कुल नहीं। क्यों भाई? आपने सुना होगा, एक बोलते हैं कि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, तो आपने बहुत सुना होगा ये कि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, तो ठीक है, वैसे ही शुरू से अभी तक परिवर्तन होते आया है। आज जो आप नक्शा देखोगे मध्य प्रदेश का, बिल्कुल भी प्रारंभ से ऐसा नहीं था। आज हमारे पास जो वर्तमान स्वरूप है मध्य प्रदेश का, बिल्कुल ऐसा नहीं था। फिर कैसा था भाई? क्वेश्चन उठेगा दिमाग में कि भाई था कैसे, या जो मध्य प्रदेश आज हमारे सामने कहाँ से आया, किस प्रकार से इसका गठन हुआ, किस प्रकार से बना है। तो अभी बात करेंगे हम सबसे पहले थोड़े से इसके इतिहास की, क्योंकि हमको स्टार्ट करना है मध्य प्रदेश का, तो इसको स्टार्ट करना है बिल्कुल जीरो से, शून्य से। क्योंकि कई बार होता क्या है, शून्य से स्टार्ट करना है और फिर पहुंचेंगे हम गठन पे, और गठन से फिर आगे जाएंगे हम पुनर्गठन से, क्योंकि भाई सभी राज्यों का पुनर्गठन भी हुआ है। क्यों हुआ है, कब हुआ है, किन कारणों से हुआ, सब स्पष्ट होगा। यहां से स्टार्ट करना है। अधिकतर पढ़ने वाले गठन पुनर्गठन से स्टार्ट कर देते हैं, क्वेश्चन यहां से बन जाता है, यहां से क्वेश्चन बन जाता है। बच्चों से बनता नहीं है, वो बोलते हैं हमने पूरा पढ़ लिया MP, लेकिन क्वेश्चन नहीं बना। कारण यही भाई, आप यहां से पढ़ो, उसको जीरो से स्टार्ट करना है कि भाई जो मध्य प्रदेश है आज वर्तमान में आया कहां से, किस प्रकार से इसका गठन होगा, किस प्रकार से पुनर्गठन होगा, किसने किया, कब किया, क्यों किया। तो यहां से हमको स्टार्ट करना है जीरो से। तो यहां से हम स्टार्ट करेंगे कि भाई मध्य प्रदेश जो है ये क्या है, पहला क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना है। तो आज आपको जो वर्तमान स्वरूप दिखेगा मध्य प्रदेश का, हमारे पास जो मध्य प्रदेश है इसका नक्शा है, ये मध्य प्रदेश। तो जिस प्रकार से जो आपको मानचित्र दिखेगा, ये जो नक्शा है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं था जब आप जीरो से इसको पढ़ोगे। अब ये जो नक्शा है हमारे पास वर्तमान वाला, ऐसा नहीं है, तो पहले कैसा था फिर, तो ये बात करेंगे हम सबसे पहले। तो ध्यान से आपको समझना है पूरा की पूरा, तब जाके वर्तमान नक्शा आपका बनेगा और सब बनाओगे जैसे है आपके पास वर्तमान नक्शा, खुद आप बनाओगे पूरे के पूरे जितने जिले हैं आज वर्तमान में, पूरे जिले आपके दिमाग में चलेंगे वैसे ही बिना नक्शे के, लेकिन ध्यान से आपको समझना है, ठीक है भाई। ये आपकी नर्मदा नदी, ध्यान से आपको समझना है कि बना कैसे है ये, थोड़ा इसका इतिहास देखेंगे हम। ये नर्मदा नदी है, यानी आज जो हमारे पास मध्य प्रदेश का नक्शा है वर्तमान स्वरूप है, ये बिल्कुल भी ब्रिटिश काल में वैसा नहीं था। ब्रिटिश काल मतलब अंग्रेजों के समय, जब अंग्रेजों की हुकूमत थी, जब बिल्कुल भी मध्य प्रदेश वैसा नहीं था। यानी जिस प्रकार से आज मध्य प्रदेश की सीमा रेखा है ये बिल्कुल भी अलग थी, बिल्कुल अलग थी। किस प्रकार से थी? ये आपकी नर्मदा नदी, इसके जस्ट नीचे एक प्रांत हुआ करता था जिसको हम बोलते थे सेंट्रल प्रोविंस।
यह आपका एक प्रांत था, सेंट्रल प्रोविंस। ये जो प्रांत है इसके जस्ट नीचे एक और प्रांत हुआ करता था, इसको बोलते हैं बरार प्रांत। आज आप देखोगे ये महाराष्ट्र में मिला हुआ है, ठीक है, कब मिला है वो भी हम देखेंगे या क्यों मिला है, ठीक है। ये सेंट्रल प्रोविंस और बरार प्रांत है और इनके बीच में तीन प्रांत और थे। पहला आपका महाकौशल है, यहां पे आपका बघेलखंड है और यहां पे आपका छत्तीसगढ़ रियासत। ये छत्तीसगढ़ रियासत। ये आपका ब्रिटिश काल का नक्शा है मध्य प्रदेश का, यानी जो ब्रिटिश समय था उस समय आपका मध्य प्रदेश इस प्रकार से था। मेन प्रांत जो था वो आपका सेंट्रल प्रोविंस लगता था। इसके अतिरिक्त बरार प्रांत है, महाकौशल, छत्तीसगढ़ रियासत और बघेलखंड। और अंग्रेज जो लोग हैं, जो ब्रिटिश थे, ये इन सभी को मिला के बोलते थे भाई सेंट्रल इंडिया। ये आपका सेंट्रल इंडिया, ये नाम था इसका। यानी पूरा के पूरा जो भारत है उसको हम बोलते थे भाई उसके मध्य वाले भाग को सेंट्रल इंडिया। अगर आपको क्वेश्चन है भाई सेंट्रल इंडिया में क्या क्या था, तो ये आपको ध्यान रखना है भाई। सेंट्रल प्रोविंस है, बरार प्रांत है, महाकौशल है, छत्तीसगढ़ रियासत और बघेलखंड है। ये सब मिलने के बाद इन सबको मिला के जो अंग्रेज थे वो बोलते थे सेंट्रल इंडिया। इसको उस समय बोला था मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश बोलते थे, सेंट्रल इंडिया हो गया मध्य प्रदेश। उस समय की बात है, ब्रिटिश काल की। ये आपकी नर्मदा नदी, जस्ट इसके नीचे वाले हिस्से की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन हुआ क्या, जैसे ही हम आजाद हुए, स्वतंत्र हुए, कब हुए स्वतंत्र भाई? उन्नीस सौ सैंतालीस। भाई जैसे ही हमको आजादी मिली, स्वतंत्रता प्राप्त हुई, तो उस समय हुआ क्या, सभी राज्यों का गठन हुआ। जितने भी राज्य, क्योंकि हमारे संविधान में आर्टिकल एक में लिखा है कि भारत जो है वो राज्यों का संघ होगा, मतलब स्वाभाविक है भाई इस देश में राज्य होना है। अब राज्य होना है तो भाई राज्यों का गठन भी होना है, इसलिए मध्य प्रदेश का गठन हुआ। तो ये जो नक्शा है ये बदलेगा। अब बदलेगा कैसे कि ये जितना भी भाग है, उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर रहा हूं मैं, गठन के समय की, ये जितना भी भाग है, सेंट्रल इंडिया बोलते हैं अंग्रेज इसको, पूरे के पूरे भाग को हमने नाम दिया पार्ट ए, उन्नीस सौ सैंतालीस पार्ट ए इसको हमने बोला है, पार्ट ए बोला है, और इस पूरे के पूरे भाग को पार्ट ए बोल के बोल दिया मध्य प्रदेश। और राजधानी जो है ये रखी गई है बरार प्रांत के अंतर्गत एक जगह है नागपुर। ये आपकी राजधानी उन्नीस सौ सैंतालीस मध्य प्रदेश की पहली राजधानी आपको याद भी रखना है। जैसे आप बोलोगे अभी मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, पहली राजधानी जो है गठन के समय की वो है आपकी नागपुर। किस प्रांत के अंतर्गत आती थी? बरार प्रांत। या कौन सा पार्ट था? तो पार्ट ए, ये पूरे को उसने पार्ट ए बोला है। और राजधानी जो है वो बरार प्रांत के अंतर्गत कौन सी रखी है? नागपुर। तो ये आपका मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस।
इसके अतिरिक्त और भी हैं, ठीक है, ध्यान से आपको समझना है। नर्मदा नदी के जस्ट हम ऊपर गए तो यहाँ के जितने भी पूर्वी रियासतें हैं, ऊपर वाले जितने भी इस इस जगह के पूर्वी रियासत हैं, उन सबको मिला के पार्ट सी कहा गया। ये आपका part C, total part C है आपके ऊपर वाले पूर्वी रियासत जितनी भी है। और पार्ट सी जो है इसका नाम रखा इन्होंने विंध्य प्रदेश। ये आपका विंध्य प्रदेश, ये आपका मध्य प्रदेश हो चुका है, इसके ऊपर वाले में स्टेट बता रहा हूं, ठीक है, क्योंकि आगे चल के जब मध्य प्रदेश का पुनर्गठन होगा तो इनको मिलाया जाना है। तो मध्य प्रदेश जो है नर्मदा नदी के ऊपर वाले जो भाग हैं, विंध्य प्रदेश से पहला पूर्वी रियासत को मिला के, और राजधानी क्या रखी इसकी भाई, रीवा, ये इसकी राजधानी थी। एक और पार्ट सी का हिस्सा है, एक और स्टेट जस्ट इसके साइड में है, उसका नाम है भोपाल। ये एक स्टेट था, एक राज्य था, आपको याद रखना है। आज जिला है और जिले से पहले दूसरे जिले के तहसील भी रह चुका है वो, ठीक है, लेकिन पहले वो एक स्टेट है अपने आप में और उसकी राजधानी जो है खुद भोपाल ही थी, ठीक है। और ये जो है ये भी पार्ट सी का ही एक हिस्सा था। अब बात करें इधर वाली पश्चिमी रियासत की, इधर की जितनी भी पश्चिमी रियासत हैं इन सबको स्वाभाविक है कौन सा पार्ट नाम देना है भाई, ए हो चुका है वो सी है, तो ये कौन सा पार्ट होगा आपका पार्ट बी। ये आपकी पश्चिमी रियासत हो गई और इसका नाम रखा है भाई मध्य भारत प्रदेश। ये भी एक स्टेट है आपका उन्नीस सौ सैंतालीस का मध्य भारत प्रदेश, जिसकी सबसे पहले छः महीने जो राजधानी है आपकी ग्वालियर रही है और छः महीने जो राजधानी है आपकी इंदौर रही है। ये दोनों राजधानी आपको याद रखना है। सबसे पहले जो है आपकी मध्य भारत प्रदेश की राजधानी रह चुकी है छः महीने ग्वालियर और छः महीने राजधानी रही है इंदौर। ये पूरा उन्नीस सौ सैंतालीस का नक्शा है जब राज्यों का गठन हुआ था। तो ये पूरा जो सेंट्रल इंडिया था ब्रिटिश काल में, उसको नाम क्या दिया हमने, पार्ट ए। और राजधानी क्या रखी भाई आपकी, नागपुर। किस प्रांत में आती है वो, बरार प्रांत में। और ये सब किस पार्ट का हिस्सा है आपके, पार्ट ए का। वही हमने देखा पार्ट बी, इसका नाम दिया हमने मध्य भारत प्रदेश, छह महीने राजधानी ग्वालियर और छह महीने राजधानी इंदौर। पार्ट सी में दो प्रदेश हैं, विंध्य प्रदेश राजधानी क्या लगती है इसकी, रीवा, और दूसरा हमारा इसी में एक आता है स्टेट भोपाल, जिसकी राजधानी क्या लगती है, भोपाल। ये उन्नीस सौ सैंतालीस का नक्शा। अब मध्य प्रदेश का गठन हो चुका है आपका, लेकिन अभी भी आप वर्तमान स्वरूप उठा के देख लो नहीं मिलेगा। आपका जो वर्तमान मानचित्र है मध्य प्रदेश का, ये बिल्कुल अलग है उन्नीस सौ सैंतालीस में। गठन के बाद भी वर्तमान स्वरूप हमको नहीं मिला है, मतलब इसमें बदलाव होना है। बदलाव का कारण क्या है कि जब जितने भी राज्य सबका गठन हुआ और राज्य गठन होने के बाद सबसे बड़ी समस्या आने लगी भाई इस देश में भाषा की। सबसे बड़ी समस्या आई भाषा की।
कैसे समस्या भाषा की, तो देखो ध्यान से भाई, आपका मध्य प्रदेश मैंने बोला, इसी में आप देखोगे बरार प्रांत जो आज महाराष्ट्र में, मतलब इनकी जो भाषा है क्या होगी भाई आपकी, मराठी। यह आपका सेंट्रल प्रोविंस आज मध्य प्रदेश में है, इसकी भाई भाषा देखोगे आप हिंदी। छत्तीसगढ़ देखोगे आपको छत्तीसगढ़ी मिलेगी। मध्य भारत प्रदेश देखोगे आप, इधर पूरा राजस्थान वाले हिस्से मिलेंगे आपको। कोटा भी उस समय इसी में था, मतलब भाषा कौन सी इधर राजस्थानी, इधर बघेलखंडी भाषा आपको मिलेगी, विंध्य प्रदेश भाषा अलग मिलेगी, सब अलग अलग भाषा के लोग मिलेंगे एक ही स्टेट में। अब जब अलग अलग भाषा बोलने वाले लोग एक ही जगह रहेंगे तो सबसे पहला सवाल भाई भावनात्मक विकास कैसे होगा? भाई जब आप एक दूसरे की बात ही नहीं समझ रहे हो, उनकी भावनाओं को नहीं जानोगे तो भावनात्मक विकास कैसे होगा? या दूसरे दृष्टिकोण से भी देखो तो अन्य विकास भी कैसे होना है? भाई मान लो एग्जाम्पल के तौर तौर पे, भाई मान लो अगर आपकी लड़ाई हो गई, अब लड़ाई हो गई, एक व्यक्ति राजस्थानी बोल रहा है, एक छत्तीसगढ़ी बोल रहा है, ये राजस्थान में गाली दे रहा है, ये छत्तीसगढ़ में गाली दे रहा है, कौन को समझ में आएगी? दे रहे हैं दोनों एक दूसरे को गाली, लड़ाई भी हो गई, ख़त्म भी हो गई। तो ये भी दिक्कत, कई प्रकार की दिक्कत है, हालांकि एग्जाम्पल दे रहे हैं अपन, ठीक है, ऐसी कई दिक्कतें हैं। तो यहाँ पे जो भाषा है ये मेन रीज़न है भाई इस चीज़ का, पुनर्गठन का, कि भाई जो दिक्कतें आई हैं राज्यों में वो थी बस भाषा की। अलग अलग भाषा बोलने वाले लोगों को एक साथ कर दिया गया है, और जब एक साथ किया तो भाई ये दिक्कतें आने लगी, लोग एक दूसरे की भावनाओं को, बातों को समझते नहीं है बिल्कुल भी। इसलिए उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जितने भी राज्य हैं वो पुनर्गठन की मांग करने लगे कि भाई जितने आपने राज्य बनाए हैं, जितने गठन किए, उनका एक बार फिर से गठन हो। और गठन का आधार क्या होगा बताओ आप? आधार होगा भाई क्या? भाषा। यानी भाषाई आधार पे, भाषा के आधार पे जितने भी राज्य उनका पुनर्गठन किया जाए, यानी जो पुनर्गठन का आधार होगा, बेस होगा, वो होगा आपका भाषा। इसलिए आप भारत का नक्शा जब भी देखोगे आप, ये देखो आपका भारत का नक्शा, कभी भी आपको एकदम सीधी लाइन बिल्कुल नहीं मिलेगी। आप मध्य प्रदेश देख लो, ये मध्य प्रदेश, ये इस प्रकार से लाइनें चली हैं, ये यहाँ से इस प्रकार से हो गई, फिर इस प्रकार से ऊपर गई, इस प्रकार से आपको मिलेंगी लाइनें। कहीं भी आपको सीधी लाइन बिल्कुल नहीं मिलेगी भाई। जहां जहां हिंदी बोलने वाले लोग पाए गए वहां तक आपने सीमा बना दी और इस प्रकार से भाई आपने नक्शा बना दिए। वहीं आप अमेरिका का नक्शा उठा के देख लो, जितने भी स्टेट है, इक्यावन बावन स्टेट, पूरे आपको स्ट्रेट लाइन मिलेगी, एकदम सीधी लाइन, बिल्कुल एकदम ऐसी मिलेगी स्ट्रेट सीधी। कहीं भी आपको इस प्रकार से सीमा नहीं मिलेगी जैसे भारत में राज्यों की है। कारण बस भाषा। भाई आप महाराष्ट्र देख लो, इस प्रकार से आपको नक्शा मिलेगा महाराष्ट्र का, आड़ी तिरछी लाइनें मिलेंगी, बस कारण क्या है? भाषा। भाई जहां तक मराठी बोलने वाले लोग पाए गए आपने लाइन बना दी। इसलिए आज भारत का नक्शा इस प्रकार से आपको दिखेगा। नहीं तो आप दूसरे किसी भी विकसित देश को उठा के देख लो, जैसे अमेरिका, एकदम सीधी स्ट्रेट लाइनें मिलेंगी, हर राज्य इस प्रकार से बटा हुआ मिलेगा, भाषा एक है।
भाई भारत में क्या संप्रदायी बहुत हैं, इतिहास में पढ़ते हैं उसको, इसलिए यहाँ पे इस प्रकार से नक्शा। तो जो पुनर्गठन की मांग उठने लगी वो उसका आधार है बस भाषा कि भाई भाषा के आधार पे आप पुनर्गठन कर दो फिर से राज्यों का। और ये जो मांग उठी है, सबसे पहले मांग उठी है आपकी उन्नीस सौ तिरपन में, पहली मांग। और मांग करने वाला जो राज्य उसका नाम है हैदराबाद। पहले हैदराबाद एक राज्य था, तो उसने पुनर्गठन की मांग की है और जो मांग की है उसका आधार रखा है उसने भाषा की, भाषा के आधार पे राज्यों का पुनर्गठन कर दो। इसलिए उन्नीस सौ तिरपन में पुनर्गठन आयोग बनाया गया है, तीन सदस्यीय। आपको ध्यान रखना है, ये तीन सदस्यीय आयोग बना है भाषा के आधार पे राज्य पुनर्गठन आयोग, कि भाई अब राज्यों का पुनर्गठन होगा और आधार होगा उसका भाषा। तीन सदस्यीय लोग हैं, ठीक है, जिसमें पहले आपके फजल अली, इनको इसलिए याद रखना है क्योंकि अध्यक्ष हैं इस आयोग के, फजल अली। दूसरे व्यक्ति हैं आपके हृदयनाथ, ये दूसरे व्यक्ति हैं, और तीसरे हैं आपके के एम पाणिक्कर। ये तीन व्यक्ति थे आपके पुनर्गठन आयोग में, और इनका जो अध्यक्ष था वो है आपके फजल अली। तो ये जो तीन लोग हैं इन्हीं की सिफारिश पे अब राज्यों का पुनर्गठन होना है। तो जब इन्होंने इस प्रकार से देखा, लोगों की शिकायतें देखी किस प्रकार से राज्यों में दिक्कतें आ रही हैं, विकास रुक चुका है, तो विकास को ध्यान में रखते हुए भाषा को आधार मान के इन लोगों की सिफारिश पर इस देश का जो पहला पुनर्गठित राज्य बना वो है आपका आंध्र प्रदेश। और ये बना आपका एक नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को पहला राज्य पुनर्गठित। जबकि आप ध्यान दोगे, अभी मैंने बोला था कि मांग किसने किया था, हैदराबाद ने। भाई इसके साथ तो नाइंसाफी हो गई, भाई मांग इसने किया और उसी को राज्य नहीं बनाया, हटा दिया उसको, राज्य के अंतर्गत कर दिया, राज्य बना दिया आंध्र प्रदेश। आज आप देखोगे आंध्र प्रदेश में मिलेगा आपको, जबकि मांग इसने किया था। तो वहां पे जो पहला भाषा के आधार पे तेलुगु भाषा, भाषा भी याद रखना, तेलुगु भाषा के आधार पे जो पहला राज्य पुनर्गठित वो है आपका आंध्र प्रदेश। कब बना? एक नवंबर उन्नीस सौ तिरपन पे। इसके बाद कई राज्य बने, हमको किसी से कोई मतलब नहीं है अभी, हमको सिर्फ अभी ध्यान देना है भाई मध्य प्रदेश पे कि इसका पुनर्गठन कब होगा। गठन उन्नीस सौ सैंतालीस, ये नक्शा आपके सामने है। पुनर्गठन हमको देखना है। इसका जो पुनर्गठन हुआ है ये आपका एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। और मैंने बोला पुनर्गठन जो राज्य हैं क्यों हो रहे हैं, किस लिए हो रहे हैं, या आधार क्या है, तो भाई वो है आपका भाषा। तो स्वाभाविक है मध्य प्रदेश का जब पुनर्गठन होगा तो वो भी भाषा के आधार पे होगा, और भाषा क्या है यहाँ की, हिंदी। तो हिंदी भाषा के आधार पे मध्य प्रदेश का पुनर्गठन होगा। कब? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। जब पुनर्गठन हुआ तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये जो मध्य प्रदेश है इसमें बहुत कुछ संशोधन हुआ है। इस प्रकार से आपको नक्शा नहीं मिलेगा, बदल जाएगा। पहला संशोधन आपको ध्यान में रखना है, बरार प्रांत जो है आपका, ये जो बरार प्रांत है इसको मध्य प्रदेश से हटा दिया गया। पहला संशोधन कब? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन।
और हटाने के बाद इसको मिला दिया गया है मुंबई राज्य में। मुंबई पहले राज्य था, आगे चल के ये बनेगा महाराष्ट्र राज्य जब पुनर्गठन होगा। तो इसको मिला दिया गया मुंबई राज्य में, बरार प्रांत को अलग कर दिया मध्य प्रदेश से ही। और मैंने बोला मध्य प्रदेश की पहली राजधानी क्या है? नागपुर, और वो उसी के अंतर्गत आती थी। मतलब स्वाभाविक है अब राजधानी भी बदलेगी, क्योंकि बरार प्रांत आपने पूरी तरह से हटा दिया। अब जैसे ही इसको हटाया है तो पहला संशोधन तो आपका बरार प्रांत हटा दिया, किस राज्य को दे दिया? मुंबई को। दूसरा, भोपाल को पूरी तरह से मध्य प्रदेश में मिलाया गया है, विंध्य प्रदेश को पूरी तरह से मध्य प्रदेश में मिलाया गया है, मध्य भारत प्रदेश को भी मध्य प्रदेश में मिलाया गया, लेकिन इसमें दो संशोधन हुए। पहला, आपका जो मंदसौर जिला है, यहाँ एक क्षेत्र है सुनेल टप्पा करके, तो इस क्षेत्र की एक तहसील थी भानपुरा, वहां जो लोग थे वो राजस्थानी भाषा यूज करते थे, इसलिए उस क्षेत्र को छोड़कर पूरे के पूरे मध्य भारत को मध्य प्रदेश में मिला लिया गया। कौन सा क्षेत्र छूटा है? सुनेल टप्पा क्षेत्र का है भानपुरा तहसील, उसको छोड़ के। अब उसको छोड़ा है तो एक तहसील अपन ने लिए भी थे, वो तहसील एक कोटा जिले की सिरोंज, और सिरोंज आज कहाँ पड़ेगा आपका? विदिशा में। तो उसको शामिल किया गया है और भानपुरा को छोड़ा गया है। ये आप याद रखना है। किस क्षेत्र की बात कर रहा हूं मैं? मध्य भारत प्रदेश की। इसके अलावा भोपाल, विंध्य प्रदेश और जितने भी ये क्षेत्र हैं, बघेलखंड है, छत्तीसगढ़ है, महाकौशल है, सबको मिला लिया गया मध्य प्रदेश में। और सबको मिलाने के बाद पुनर्गठन हुआ मध्य प्रदेश का और राजधानी रखी गई है अब यहाँ क्या? भोपाल। लेकिन भोपाल जिला नहीं है, ये आता है सीहोर के अंतर्गत। सीहोर जिला है और भोपाल जो है ये आपकी तहसील है। कब? 1956 में। तो जिस समय भोपाल, याद रखना भाई, आपका राजधानी बना है मध्य प्रदेश की, उस समय जिला ना होकर तहसील था। किसकी तहसील था? सीहोर की। तो ये आपका पुनर्गठन हो गया। लेकिन जब ये पुनर्गठन हुआ उस समय मात्र मध्य प्रदेश के अंतर्गत 17 जिले रह गए थे। संशोधन के समय 17 जिले रह गए थे। लेकिन जब बहुत सारे दूसरे दूसरी जगह से क्षेत्र मिलाए गए हैं तो यहाँ पे 17 पुराने जिले और 26 नए जिले बने 1956। 17 पुराने और 26 नए, टोटल आप मिलाओगे आप यहाँ पे तो आपको मिल जाएंगे 43 जिले। तो ये आपको याद रखना है संख्या, क्वेश्चन आता है यहाँ से, ठीक है, कि मध्य प्रदेश का जब पुनर्गठन हुआ उस समय यहाँ कितने जिले थे, तो याद रखना 43 जिले थे, जिसमें पुराने जिलों की संख्या 17 थी और जो नए जिले बने थे वो कितने थे आपके 26। तो दोनों मिलाने के बाद जिलों की संख्या कितनी हो गई 43। तो ये आपके जिले हो गए भाई 43 पुनर्गठन के समय 1 नवंबर 1956।
वर्तमान में आप बोलोगे कितने जिले हैं? बावन हो चुके हैं। और अभी कितने हमारे पास? तिरतालीस जिले हैं। तो ये तो पुनर्गठन की बात है कि भाई पुनर्गठन के समय हमारे पास जो है तिरतालीस जिले मौजूद हैं। आगे बढ़े हम, 26 जनवरी 1972, 26 जनवरी 1972 को दो जिले और बने। अभी कितने थे हमारे पास? तिरतालीस। मैंने बोला दो जिले और ऐड कर दिया, कितनी हो गई संख्या? 45। अब ये जो दो जिले हैं कौन कौन से हैं? पहला जिला है आपका भोपाल, अब बना है ये जिला, कब बना है? 26 जनवरी 1972। किसके अंतर्गत आता था? सीहोर के अंतर्गत। मतलब सीहोर से अलग करके क्या बना आपका? भोपाल। दूसरा एक जिला बना है आपका राजनांदगांव से अलग करके दुर्ग। राजनांदगांव आज आप देखोगे छत्तीसगढ़ में आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा जो जिला बना है आपका वो है आपका दुर्ग। ये दो जिले हैं, कब बने आपके? 26 जनवरी 1972। तो तिरतालीस छप्पन के समय थे और दो अभी बन गए, संख्या कितनी हो गई हमारे पास? 45। तो ये संख्या है 45। तो संख्या हो चुकी है अभी 45। आगे बढ़े हम, उन्नीस सौ अंठानवे बी एस दुबे, ये आपका आयोग की बात कर रहा हूं मैं, जो मध्य प्रदेश में जो जिले बनाता है आपका आयोग, उस समय अध्यक्ष थे आपके बी एस दुबे। तो उनकी अध्यक्षता में 10 जिले बनाए गए। लेकिन हुआ क्या, इनके मध्य में कुछ आपसी मतभेद हुए या कोई भारी विवाद के कारण अध्यक्ष बदले आपके। पहले अध्यक्ष हैं आपके बी एस दुबे, आपको याद रखना है, या आपके बी एस दुबे हैं। उन्नीस सौ अंठानवे की बात कर रहा हूं मैं। कितने जिले बने इनकी अध्यक्षता में? 10 नए जिले बने। लेकिन भारी विवाद के कारण अध्यक्ष चेंज हुए और अगले अध्यक्ष बने आपके सिंहदेव, और इनके अध्यक्षता में बने 6 जिले। यानी पहले कितने बन गए थे? 10, और बाद में अध्यक्ष बदले सिंहदेव, कितने हो गए? 6। टोटल कितने जिले यहाँ पे? 16। और अभी कितने थे हमारे पास? 45। तो 16 और 45 जब आप देखोगे तो टोटल संख्या कितनी मिलेगी आपको? 61। लेकिन ये तो अभी बावन से भी ज़्यादा हो गई भाई, है ना, अभी तो बावन से भी ज़्यादा हो गई है, इकसठ जिले हो चुके हैं। लेकिन ये जो संख्या है कभी घटती नहीं है, आपको ध्यान में रखना। आपने कई गाड़ियों पे ऐसे नंबर भी देखा होगा, लिखा हुआ मिलेगा MP बासठ, MP पैंसठ, MP उनहत्तर तक आपको मिल जाएगा। और दिमाग में क्वेश्चन उठता है मध्य प्रदेश में तो जिले बावन ही है, फिर इकसठ बासठ कहाँ से आ गया? ये इस समय की घटना है। आज भी जो जिले बनते हैं उनको संख्या आगे की दी जाती है, बीच के जो जिले हैं वो आपके छत्तीसगढ़ में चले गए, तो संख्या जो है वो तो निरंतर बढ़ेगी आपकी। तो ये आपके इकसठ जिले हो चुके हैं उन्नीस सौ अंठानवे में। इन ये जो सोलह नए जिले बने हैं भाई, इसमें आपको याद रखना है हरदा है, कटनी है, उमरिया है, शिवपुर है, डिंडोरी है, बड़वानी है, ये मध्य प्रदेश में जो अभी वर्तमान में मौजूद हैं। इसके अतिरिक्त आप देखोगे जांजगीर है, जसपुर है, कोरबा है, कवर्धा है, कोरिया है, इसके अलावा महासमुंद है, दंतेवाड़ा है, धमतरी है। ऐसे 16 जो ज़िले हैं आपके, ये ज़िले बनाए गए हैं आपके, कब बनाए गए हैं? उन्नीस सौ अंठानवे में। संख्या कितनी हो गई? 45 थे हमारे पास यहाँ पे, और 16 और जोड़ दिया हमने, कितनी हो गई? इकसठ। लेकिन फिर दिक्कतें आई, दिक्कत ये आई, कई नेता हैं हमारे देश में ऐसे, और उस समय भी ऐसे थे, जिनके कारण हमारा जो मध्य प्रदेश है इससे वापस से 1 नवंबर सन 2000 को 16 जिले अलग कर दिए गए। वापस आ गए औकात पे। अभी कितने कर दिए थे? इकसठ। वापस आगे घूम फिर के कितने हो गए अलग? 16, जिनमें 7 पुराने और 9 नए जिले थे, और 16 नए जिलों के साथ इन्होंने एक अलग से राज्य बना दिया गया छत्तीसगढ़, 1 नवंबर सन 2000। ये अलग हो गया आपका मध्य प्रदेश टूट गया। आज आप नक्शा उठा के देखोगे तो मध्य प्रदेश जो है, भारत का नक्शा उठा के देखोगे यहाँ पे, ये आपका मध्य प्रदेश का जो नक्शा था पहले 1 नवंबर सन 2000 के पहले इतना हुआ करता था, ये आपका पूरा मध्य प्रदेश था टोटल। ये जो छत्तीसगढ़ है ये भी मध्य प्रदेश था, लेकिन कुछ नेताओं के कारण जो भी हुआ उसके कारण यहाँ से 16 जिले अलग कर दिए गए, 7 पुराने 9 नए जिले, और उसी के साथ एक नया राज्य गठित कर दिया गया छत्तीसगढ़। और छत्तीसगढ़ राज्य अलग हुआ, मध्य प्रदेश वापस आ गए। भाई अपन कितने जिले बचे अब? 45। भाई इकसठ पहले हो चुके थे, लेकिन 16 आप वापस हटाओगे तो वापस कितने जिले बचे हमारे पास? 45 जिले। कब? 1 नवंबर सन 2000 को। यानी हमारा जो मध्य प्रदेश है इसका वर्तमान स्वरूप थोड़ा आपके सामने आ रहा है अभी। जिलों की संख्या कितनी हो चुकी है हमारे पास? 45। आगे बढ़े, 15 अगस्त सन 2003 को 3 नए जिले बने। अभी कितने? 45 में बोला 3 जिले और बने हैं 15 अगस्त सन 2003 को। इनमें आपका सबसे पहला तो बुरहानपुर है जिसको अलग किया गया था खंडवा से, दूसरा आपका शहडोल से अलग कर बना आपका अनूपपुर बना है, ठीक है, और गुना से अलग करके बना था आपका अशोकनगर। तो ये जो 3 जिले हैं ये अलग करके बनाए गए थे 15 अगस्त सन 2003 को। बुरहानपुर है आपका, ये याद रखना, अशोकनगर है आपका शहडोल से अलग करके अनूपपुर बना। तो ये जो 3 के 3 जिले हैं अब यहाँ पे बन गए हैं 15 अगस्त को सन 2003। तो 45 और 3 टोटल संख्या कितनी हो गई हमारे पास? 48। यानी अभी कितने जिले हो चुके हैं हमारे पास 2003 तक? 48। थोड़ा आगे बढ़े हम, सन 2008। सन 2008 में भी दो तारीखें याद रखना है, पहली आपकी 17 मई और दूसरी याद रखना है 24 मई, क्योंकि दो जिले बनेंगे। 17 मई जो है आपका, यहाँ बना आपका झाबुआ से अलग करके अलीराजपुर, और 24 मई को बना आपका सीधी से अलग करके सिंगरौली। ये दो जिले बने आपके सन 2008 में। तो 48 और दो कितने हो गए हमारे पास? 50। ये संख्या हो गई जिलों की 50। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, 15 अगस्त सन 2013 एक जिला बना आपका नया, शाजापुर से अलग करके आगर मालवा। संख्या कितनी हो गई? इक्यावन। और अभी सबसे नवीनतम जिला आप सबको पता है कौन सा बना है? निवाड़ी। किससे अलग किया उसको? टीकमगढ़ से। ठीक है, तो एक अक्टूबर सन 2018 का याद रखना है आपको। निवाड़ी तीन तहसील मिली है, उसमें एक पृथ्वीपुर है, निवाड़ी है और एक ओरछा है। ये तीन तहसील टीकमगढ़ से अलग किए हैं और एक नवीन जिला बना दिया गया। ठीक है, तो टोटल जो है हमारे पास जिले की संख्या अभी कितनी हो चुकी है? बावन। यानी वर्तमान जो नक्शा है आज हमारे पास मध्य प्रदेश का, उस नक्शे पे हम पहुंच गए। टोटल ये जिलों की संख्या जब आप देखोगे मध्य प्रदेश में तो हमको मिलेंगे यहाँ पे बावन। ये जो नक्शा है, अब ये नक्शा देखने में लग रहा है कि बावन जिले हैं, कैसे याद करेंगे, और आपको याद करना है क्योंकि जब तक ये आप जिले नहीं याद करोगे आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा मध्य प्रदेश में। भाई आपको बुक पढ़नी, पढ़ लो, हजारों बुक मिलेगी मार्केट में, लेकिन क्या कभी बुक से पढ़ के सिलेक्शन ले लोगे? संभव नहीं है, बिल्कुल नहीं है। आप मध्य प्रदेश पढ़ लो ना, कोई सी भी किताब उठा के पढ़ लो, बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। जब तक आपको चित्र समझ में नहीं आएगा, मानचित्र दिमाग में नहीं आएगा, कुछ समझ में नहीं आएगा। अगर मैंने आगे पढ़ा दिया जबलपुर और आपको पता ही नहीं है जबलपुर है कहाँ, आप कैसे पढ़ोगे? क्या करोगे? रटोगे? कितना रटोगे भाई? जीएस अथा है, कब तक रटोगे भाई? मैंने बात कर लिया बालाघाट की, आपको पता ही नहीं है बालाघाट कहाँ है, कहाँ की बात चल रही है। मैं पूरा एक टॉपिक पढ़ा दूंगा बालाघाट का, समझ में नहीं आएगा कहाँ है, लोकेशन कहाँ है। तो सबसे पहला काम यह है आपको करना है, तब जाके आगे की क्लास आपको समझ में आएगी। भाई आपको एक नक्शा लेना है सबसे पहले तो मात्र एक रुपये में आपको मिल जाएगा आराम से, कहीं भी आप जाओगे दुकान पे आपको मिल जाएगा। आप बोलना मध्य प्रदेश का पॉलिटिकल यानी राजनीतिक नक्शा मिलेगा आपको, पूरा खाली मिलेगा, उसमें आपको जिले डिवाइड किए हुए मिलेंगे, जिले का नाम नहीं लिखा हुआ मिलेगा। आप वो नक्शा लो सबसे पहले तो खाली नक्शा मिलेगा आपको, मात्र एक रुपये में मिल जाएगा। और उस खाली नक्शे में आप एक काम करना, नक्शे से देख देख कर पूरे जिले आपको भरना है दो से तीन बार बस। और दो से तीन बार जब आप उसमें भरोगे, उसके बाद आप जिसमें से देख के भर रहे थे उसको बंद कर देना। चाहो तो आप एक एटलस ले सकते हो मानचित्र की, दो एटलस मिलेगी आपको, एक ऑक्सफोर्ड की मिलती है और एक राष्ट्रीय नवीन स्कूल की, कोई भी आप ले सकते हो, ताकि आप देख के पहले जिले तो भर लो। उसके बाद आप उसको बंद कर देना, या मोबाइल से देख के भर रहे हैं तो उसको बंद कर देना, और उस नक्शे में आप पेन उठाना या पेंसिल लेना, पेन से मीटेगा नहीं, पेंसिल लेना, पेंसिल से आप पूरे बावन जिले भरना दो से तीन बार। उसके बाद क्या करना, उसको पूरा क्लियर कर देना, रबर से आप मिटा देना। जब आप चौथी बार भरोगे बिना देखे, गारंटी आपको कम से कम 25 जिले याद हो जाएंगे। नहीं हो तो आप बता देना इधर, बिल्कुल होंगे।
कम से कम 25 हो जाएंगे। ऐसे आप चार से पांच बार भरना, पूरे के पूरे आपको बावन जिले कंप्लीट याद हो जाएंगे। और जिस दिन ये याद हुए पूरा मध्य प्रदेश आप पढ़ दोगे, आपको पता भी नहीं चलेगा सब्जेक्ट कब खत्म हो गया। और क्वेश्चन की भी औकात नहीं कि इससे बाहर चले आप। भाई बावन जिले हैं, क्वेश्चन MP से बाहर जाएगा कहाँ? तिरपन जिला थोड़ी ना है जो क्वेश्चन वहां से आ जाएगा। भाई क्वेश्चन इसी से बनेगा। तो बस आपको सबसे पहले ये याद करना है पूरा नक्शा, इसके बाद ही आगे की क्लास भी समझ में आएगी। तो इतना आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हमारी अगली क्लास लगेगी, ठीक है।